लोग सबह चुनाओ अब अपने आखरी दोर में है और साथवे चुरण के लिए चुनाओ की तैयारिया भी तेज है और पाटियों की ओर से चुनाओ प्रचार भी जमकर किया जा रहा है साथवे चरण में कई वी आईपी सीटों पर भी मतदान होना है और इसमें सबसे ज़ादा नजर है वारणसी सीट पर वारणसी सीट सभी सीटों में सबसे एहम है यहां से बीजेपी के उमीदवार है नरेंदर मोदी तो दूसरी और इंडिया गडबंधन में ये सीट कॉंग्रेस के खाते में गई है और कॉंग्रेस की और से उमीदवार है अजय राय तयारियां अपने अंतिम चरण में है और इस सीट पर चुनाव प्रचार के लिए पूरा जोड लगाया जा रहा है वारानसी सीट पर तगड़ी जीत की आशल ये बीजेपी के राश्ट्री अध्यक्ष जेपी नड़ा वारानसी पहुँचे सात्वे चरण के मदान को लेकर सारी पाटियों ने अपनी पूरी ताकत यूपी के तमाम सीटों के मद्देनेजर जोग दी है देख सकते हैं कि जेपी नड़ा भाजपा के राश्टी अध्यक्ष इस समय बाबा काल भैरो काशिक कोतवाल यानि वारानसी संसदी छेत्र में मौझूद है और विदिभत पूजन अर्चन कर रहे हैं और यहां पर उन्होंने आरती भी की सुभा का पहला कारिकरम जेपी नड़ा का काल भैरो मंदीर में ही था और सीधे आने के बाद इस मंदिर में उन्होंने बाबा के दर्वार में मथा टेका और विदिवत पूजन अर्चन करने के बाद वो आरती भी कर रहे हैं कहा जाता है कि काशी में किसी भी काम को शुरू करने के पहले बाबा काल भैरो की अनुमती की जुरूरत होती है और देख सकते हैं कि खुद राश्टी अध्यच भारती जन्ता पाटी यहां पर बाबा काल भैरो का अशिर्वाद लेने के लिए पहुचे हैं क्योंकि सात्वे काफी महत्पूर माना जा रहा है बनारास की हाई प्रोफाइल सीट जिस पर खुद पधान मंत्री नरेंद मोधी खड़े हैं और उनको इंडिया गड़ बंधन के उम्मिदवार अजैराय कॉंग्रेस के यूपी अध्यक्ष टकर दे रहे हैं वारण असी पहुचते ही सबसे पहले बीजेपी अध्यक्ष काल भहरव के आशिरवाद लेने के लिए पहुचें काल भहरव मंदिर पहुंचते ही बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड़ा ने काल भहरव की पूजार चना की और पूजारियों ने पारमपरिक परीके से उनको तिलक लगाया और आशिरवाद ने फूलों की माला पहना है इसके बाद जेपी नड़ा उसी मंदिर में खुद को ज़ड़वाते भी नज़र आए काल भहरव मंदिर की प्रक्रिमा करते ही जेपी नड़ा बाहर आये तो एक चाई की दुकान पर खड़े होकर चाई के चुस्की ली कारेकरताओं के अलावा आम लोगों से बाचीद भी थी जब भी मैं काशी आता हूं तो काल भहरव के दर्शन काशी विशनात के दर्शन संकट मोचन के दर्शन यह हमेशा करता हूं आज भी जब मैं आया हूं तो मुझे नई उर्जा मिली है बैकाशी विशनात के भी दर्शन करूँगा और उस उर्जा के साथ दिन रात एक करके समाज को के काम में जुटूं और समाज मंगल में रहे, सब खुश रहे, सुख शांती रहे, देश आगे विकास करे और मोदी जी के नेतुत में जिस तरीके से देश आगे बढ़ रहा है उसे और ताकत प्रदान हो उस शक्ति को और रहानमंत्री मोधी जी के नितुत में तीसरी वार हम 400 पार करते हुआ आगे बढ़े आखरी चरण में चुनाओ के लिए हर पाटियों की ओर से जोर लगाया जा रहा है फिर चाहे वो बीजेपी हो या फिर कॉंग्रेस शनिवार को कॉंग्रस उमीदवार के लिए प्रियंका गांदुय और डेंपल यादव की ओर से रोचो भी किया गया था तपती गर्मी में हर निता अपना पूरा जोर इस सीट पर लगाये है ताकि जनता का आशिरवाद मिल सके